Hello everyone, welcome to ISPCA Center, this is Prasand Kumar Friends, आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों के साथ अगस्त महीने की पर्त्योकता दर्पन की सौट नोट्स को डिसकस करूँगा जैसा कि आपसे भी जानते हैं कि टीम ISPCA Center के द्वारा परतेक महीने की पर्त्योकता दर्पन की सम्री नोट्स अपनी YouTube चैनल ISPCA Center पर डिसकस क्या दाता है, तो आज उसी की कड़ी में अगस्त महीने की पर्त्योकता दर्पन की सौट नोट्स को डिसकस करूँगा इसके पूर्व में हमने सत्तरमी विपेसिप प्रिलिम्स के लिए जनवरी दो हजार चोवी से लेकर अभी तक के परतेक महीने की पर्त्योकता दर्पन सौट नोट्स को डिसकस किया है, वे सभी हमारे YouTube चैनल के प्लेलिस्ट में अब लेवल है, आप लोग उसे देख सकते है तो आईए हम लोग डिसकसन प्रारम करते हैं, आप लोग अगर YouTube चैनल पे नए हैं तो YouTube चैनल को सबस्क्राइब कर लें और हमारे टेलिग्राम ग्रूप as the rate ISP से सेंटर को आप लोग जोईन कर लें, आईए हम लोग डिसकसन प्रारम करते हैं, पहला और सबसे महत्तपुन इसकसन है, आप सभी जानते हैं कि अठारमी लोग सबस्क्राइब के परिणाम आने के पस्चात केंद्र में नई सरकार का गठन हुआ है, और नई सरकार के गठन होने के पस्चात नई कैबिनेट का भी गठन किया गया है, तो अगर सेंटर लेवल पे देखा जाए, तो प्रधान मंत्री पद की उन्होंने सपतली है, इस बार जो मंत्री परिशद का गठन हुआ है, उस मंत्री परिशद में टोटल 72 मेंबर हैं, यानि कि कैबिनेट मंत्री, राज्य मंत्री, सोतंत्र परवार के मंत्री इन सभी को मिला कर कुल मंत्री परिशद के सदस्यों की राज मंत्री 36 और राज मंत्री सोतंत्र परभारवाले मंत्री हैं 5 तो टोटल हो गए 71 और एक प्राइमिनिस्टर तो टोटल मेंबर हो गए 22 कुल अगर मंत्री परशद में देखा जाए कि महिलाओं की कुल संख्या कितनी है तो महिलाओं की कुल संख्या 7 है यानि कि मोधी 3.0 काइबिनेट में साथ महिला मंत्री भी सामिल हैं सबसे युवा मंत्री के रूप में रचा खड से सामिल हैं ये समभवता 37 वर्ष के हैं और सबसे बुजूर्ग मंत्री देखा जाए तो जीतन राम मांजी हैं ये 79 एर के हो चुके हैं ठीक है तो सबसे युवा मंत्री रचा ख पाल भूटान और सेसल्स के प्रतिनीधी सामिल थें ठीक है कुछ के देखेंगे कि राष्टपति आये हुए थे कुछ के राष्टपती या उप राष्टपती उनके प्रतिनीधी सामिल हुए थें तो इन साथ पडूसी देशों के सासना ध्याच या उनके प्रतिनीधी ने प और अब आज का जो महत्पुन था हुआ था नई काइबिनेट का गठन अगले हैं अब सभी जाते हैं कि लोग सवाचुनाव के साथ साथ चार राज्यों के विधान सवाचुनाव ही संपन हुए थें उनमें अंदरपरदेश, उडिसा, अरुनाचल परदेश और सिक्किम ये सपत लिया, अरुनाचल परदेश के नए मुखमंत्री प्रेमा खांडू बनें और सिक्किम के नए मुखमंत्री प्रेम से तमांग बनें तो ये चार न्यू चीफ मिनिस्टर्स हैं जो की लोग सवाचुनाव संपन हुए थें अब आगे बढ़ूं उससे पहले आप समी के के लिए हत्तपुन नोटिस है कि टीम ISP से सेंटर के द्वारा जनवरी दो हजार चोवी से लेकर अक्टूवर दो हजार चोवी से तक सतर्मी बीपेसिफ प्रेलिम्स के लिए परतोकता दरपन के समरी नोट्स का जो पीडियेफ है उसे RS99 रुपे में आप सभी के लिए अब पेटियम करके स्क्रीन सॉट करके आप पेमेंट भेज दें स्क्रीन सॉट करके इसी नमबर पे आप लोग वाट्सेप भी सेंड कर दें तो आपका नोट्स जो है आपको वाट्सेप पर सेंड कर दिया जाएगा तो RS99 चार्ज है जनवरी से लेकर अक्टूवर महीने तक की स 9870564701 ठीक है तो आप लोग यहां पेमेंट करके मैसेज कर दें आपको नोट्स भेज दिया जाएगा अगला है QS रैंकिंग 2025 देखे QS रैंकिंग 2025 जो है वह लंदन इस्थित QS क्वाक्वा रेली साइमंट्स के द्वारा जारी की जाती है यह प्रतिवर्श रिपोर्ट जा जाए तो विश्व के सिर्ष 1500 संस्थानों में भारत के 46 संस्थान सामिल है वही टॉप 200 इनवर्शिटीज में भारत के 2 इनवर्शिटीज सामिल है जिनमें IIT बॉंबे 118 राहमा रायंग पर और IIT देली 150 रायंग पर सामिल है ओबर ओल अगर QS रैंकिंग 2025 में ओबर ओल फर्श्ट रैंक देखा जाए तो फर्श्ट रैंक MIT युवेसे को मिला है तो यह है QS रैंकिंग 2025 अगल है हाली में चर्चा में रहा नागास्त्र रुवन क्या है? भहुत चर्चा में रहा है स्वदेश निर्मित आत्मगाती ड्रोन है इसका निर्मान जो है वह इंडियन एक्स्प्लोसिब्स लिमिटेड के द्वारा इसका निर्मान किया गया है नागपूर इस्थित सोलर इंडास्ट्रीज की सहायक कमपनी इंडियन एक्स्प्लोसिब्स लिमिटेड के द्वारा नगास्त वन का निर्मान किया गया है जो कि स्वदेश निर्मित एक अत्मगाती ड्रोन है अगला है हाली में चर्चा में रहा रुद्रम दो मिसाइल क्या है देखिए रुद्रम दो मिसाइल अब से पूछा दा सकता है कि रुद्रम से समंदित निमनलिकित में से कौन सा कथन सकते है तो आप लोग याद रखेंगे इस समंदित चर्पाच मात्तपुन पॉइंट रुद्रम दो का हाली में परिछन किया गया है यह बिसिकली हाइपरसोनिक मिसाइल है ठीक है हाइपरसोनिक मिसाइल है और इसकी जो मारक रेंज है वह एयर टू सर्फेस है यानि कि वायू से सतह में यह मार करती है रुद्रक मिसाइल ठीक है तो रुद्रक मिसाइल एयर टू सर्फेस ठीक है यानि कि वायू से सतह है DRDO के द्वारा उडिशा टट पर इसका परिच्छन किया गया है और रुद्रम 2 की जो रेंज है वह 300 किलोमीटर इसकी रेंज है अब यह भी पूछा जा सकता है कि हाल ही में देश में लागू किये गए नया डाक घर अधिनियम दो हजार तेईस ने किस अधिनियम को रिप्लेस किया है तो इसने 1898 के भारतिय डाक घर अधिनियम को रिप्लेस किया है यानि कि कुल मिलाकर भारत में पहले भारतिय डाक घर अधिनियम 1898 प्रचलित था और उसके अस्थान पर उसको replace करते हुए डाक घर अधिनियम 2023 पारित किया गया जिसे 18 जुन 2024 को लागू किया गया है तो इसे आप लोग याद रखेंगे नया डाक घर अधिनियम 18 जुन 2024 से लागू किया गया हली में सिरी नगर को 20 सिल्प नगरी का दर्जा प्रदान किया गया है और 20 सिल्प नगरी का दर्जा प्राप्त करने वाला भारत का यह चौथा सहर बना है अन्य तीन सहर में जैपूर मैसूर और मामल पूराम इस्थित है ठीक है तो 20 सिल्प नगरी हली में किस सहर को प्राप् जिसे 20 सिल्प नगरी का दर्दा दिया गया है तो अन जो तीन सहर हैं उनमें जैपूर मैसूर और मामल पूरम है अगला है राश्टपती का अभिभासन देखिए आपने पॉलिटी में जरूर आपने पढ़ा होगा कि नई लोगसभा का चुनाव होता है उसके पस्चात नई लोगसभा का जब गठन किया जाता है तो दोनों सदनों का एक संजुक्त अधिवेशन में राश्टपती के द्वारा अभिभासन दोनों सदन में राश्टपती का अभिभासन होता है ठीक है भारतिय सम्विधान के आर्टिकल 87 में राश्टपती के अभिभासन की चर्चा क उसकी गई है और इस बार मानेनीय राष्टपती द्रापधी मूरमो के द्वारा 27 जून 2024 को संसत के संजुक्त सत्र में राष्टपती का अभिभासन संपन हुआ तो 27 जून 2024 को राष्ट्रपती ने अपन अभिवासन दिया संसत के संजुक्त सत्र में जिसका वर्णन भारतिय सम्धान के आर्टिकल 87 में किया गया है दच्छिन अफरीका के नए राष्ट्पती कौन बने मेक्सिको की यह महत्तपुन है मेक्सिको की पहली महिला राष्ट्पती कौन बनी तो मेक्सिको की पहली महिला राष्ट्पती कलॉडियस इनवाम बनी है देखिए यहाँ एक और महत्यपुन फैक्ट्स है कि मेक्सिको में महिलाओं को वोट देने का अधिकार 1953 में मिला था और अमेरिका में महिलाओं को वोट देने का अधिकार जो है 1920 में परदान किया गया इसके बाब जूद अब देखेंगे मेक्सिको में 1953 में मिला है और अमेरि पती नहीं बनी है लेकिन आप देखेंगे कि अमेरिका का पडूसी देश मैक्सिको जहां बाद में महिलाओं को वोट देने का अधिकार परदान किया गया वहाँ पर पहली महिला राष्ट पती होने का गौरब कलॉडिया सीनवाम को प्राप्त हो चुका है ठीक है तो यह एक दानकाली के लिए यहाँ पर दिया गया है या BPSC के लिए मत्तपूर नहीं है आप लोग इतना याद रखें मैक्सिको की पहली महिला राष्ट पती कलॉडिया सीनवाम बनी हाली में बिमान दुरहटना में किस देश के उपराष्ट पती का निधन हुआ है तो मलावी के उपराष्ट पती अगर पूछेगा तो आप बताएंगे मलावी और इरान के राष्ट पती काफी निधन हुआ अगला है पचासमा G7 Summit 2024 बहुत मत्तपूर जी सेवन यह मेंस के लिए भी यह topic काफी मत्तपूर हो जाता है G7 topic ठीक है देखिए पचासमा G7 Summit है आप लोग एक G7 Summit कनाड़ा में 2025 में कनाड़िस्क अलबर्टा में होगा ठीक है अभी आएए पचासमा G7 Summit पे तो पचासमा G7 Summit जो है वाद 2024 में इटली के अपूलिया में हुआ था इटली के अपूलिया के फसानों में इसे फसानों प्रवास के नाम से भी जाना जाता है G7 Summit जो है 13 से 15 जून 2024 के बीच में चला और एक खुसी का बात यह है कि G7 का सदस नहीं होते हुए भी भारत लगातार इसमें अपचारिक सत्रम हिस्सा ले रहा है अगर G7 के सदस को देखेंगे तो G7 में साथ बिक्सित अर्थ व्यवस्था वाले देश सामिल हैं ठीक है अमेरिका, कनाडा, जर्मिनी, जापान, इटली, ब्रिटेन, फ्रांस इस साथ देश जो हैं वहाँ G7 में सामिल हैं इसमें भारत के अलावा अन 11 से 12 देशों को इसमें अमंतरित किया गया था और यहां पाचमा ऐसा अवसर था जब आटरिक सत्र में परधान मंतरी नरेंद्र मूदी ने भाग लिया इसके अलावा पूर्व परधान मंतरी मनमुहं सिंग भी 5 बार आटरिक सत्र में भाग ले आता रहा है और इस सत्र में 14 जुन को भारत के प्रधान मंत्री का संबोधन हुआ और भारतिये प्रधान मंत्री ने AI and Energy Africa and the Mediterranean topic पर अपना संबोधन देते हुए AI for all का अवान किया इस संब्मिट की कई सारे महत्पुन बाते हैं जो की मेंस का जब मैं मौडल अंसे डिसकस करूँगा तो मेंस के परपस वहाँ पर डिसकस कर जाएगा प्रिलिम्स के बाद अभी जो प्रिलिम्स में पूछने एक फैक्ट्स है उसे मैं मोटा मोटी आपके सार डिसकस कर दे रहाँ जैसे इस G7 संब्मिट में उक्रेन को 50 अरब डॉलर के रिन देने की घोसना की गई और यह जो रिन है वह USA के द्वारा दिया जाएगा 2030 तक यह मात्पुन है 2030 तक मिथेन उत्सर्जन में 75% कटवती का लच्छ रखा गया है यानि कि G7 देशों के द्वारा 75% मिथेन उत्सर्जन कटवती का लच्छ 2030 तक रखा गया है पचासवा G7 सम्मिट इटली के अपुलिया के फसानों में और एकामनवा G7 सम्मिट कनाडा में 2025 में कनाना असकिसस अलबर्टा में आयूजित होगा ठीक है अगला है उक्रेन सांती सिखर समिलन देखिए 13-15 जून के बीच हमने बताया कि 13-15 जून के बीच G7 सम्मिट हुआ है ठीक है और 15-16 जून के बीच स्विटिजर लैंड में उक्रेन सांती वार्था सिखर समिलन का आयूजिन किया गया तो आपलों गयाद रखेंगे हाली में उक्रेन सांती वार्था सिखर समिलन का आयूजिन किस देश में किया गया तो आपलों क्या बताएंगे स्विटिजर लैंड में किया गया इसमें भारत की ओर से किसे ने भाग लिया या फिर उक्रेन सांती सिखर समेलन में भारत का प्रतिनिधित्व किसे ने किया तो भारत में विदेश मंतराले के सचीव पवन कपूर ने इसमें भाग लिया और भारत का प्रतिनिधित्व पवन कपूर के द्वारा जो की विदेश सहीत बारह देशों ने गोहसना पत्र पर सामती नहीं जताई एक और महत्त्रपुन बात है कि जो उक्रेन में सांती को लेकर जो सामिट हो रहा है उसमें रूस ही सामिल नहीं था बिना रूस के सामिल किया उक्रेन में सांती तो आ नहीं सकती क्योंकि उक्रेन का जो मसला है वह और उक्रेन के बीच बिवाद है रस्या जब तक संतुष नहीं होगा रस्या जब तक नहीं चाहेगा वह उक्रेन में हमला करना नहीं रोकेगा और तब तक सांती नहीं आ सकती तो दोनों पक्ष जब तक एक टेबल पर नहीं बैटेंगे तब तक सांती नहीं हो सकती साइद इसी लिए 20 के देशों के द्वारा हला की पर्यास किये दा रहे हैं लेकिन सांती अभी तक काया नहीं हो पाई है तो अगला सवाल है हाली में किस देश ने उक्रेण के साथ 10 वर्षिये सांती समध होता किया है तो हाली में USA ने यानि कि अमेरिका ने उक्रेण के साथ 10 वर्षिये सांती समध होता पर हस्ताथर किया है हाली में बंगला देश के प्रधान मंतरी की भारत यातरा संपन हुई यह यातरा 21 से 22 जून 2024 को संपन हुई और मंगला देश के प्रधान मंत्री कौन है सेख हसीना नई सरकार बनने के पष्चात भारत आने वाली पहली विदेश परमुख जो है सेख हसीना बनी एक और बात आप लोग याद रखेंगे कि नई सरकार बनने के पस्चात परधान मंत्री नरेंदर मोधी की दुवी पक्षे यात्रा किस देश में हुई तो दुवी पक्षे यात्रा रूस में हुई है हाला कि इटली में वे जा चुके हैं लेकिन इटली में वे दुवी पक्षे वारता के लिए स्पेसल उनका मंत्री तो नहीं किया गया था बलकि वे जी सेवन सम्मिट में भाग लेने के लिए गये थे वहाँ पर अलग सुन्होंने दुव्यपक्ष्य वारता की लेकिन अगर आपसे प्रसंग पूछा जाता है कि परधान मंत्री के द्वारा सपत गिरहने के पश्चात किस देश की दुविपक्ष्य वारता के लिए आत्रा की गई तो रस्या की आत्रा की गई थी या कापी है तो इसी परकार से भारत में नई सरकार बनने के पस्चाथ भारत आने वाली पहली विदेशी प्रमुक कौन बनी तो सेख हसीना पंगला देश के प्रधान मंतरी हल ही में रूस के राष्ट पती के द्वारा 24 वर्ष के पस्चात किस देश की यात्रा की गई तो हल ही में रूस के राष्ट पती बलादिमूर पुतिन 24 वर्ष के पस्चात देखेंगे तो दच्छिन कोरिया की वहाँ पर यात्रा की गई है ठीक है तो कोई भी अगर रूस का राष्ट पती 24 साल के बाद दच्छिन कोरिया की उसने यात्रा किया और बरतमान समय में रूस का राष्ट पती कौन है बलादिमूर पुतिन दोनों देशों ने मिलकर एलाइंस नाम से एक सम्ध होता किया है जिसके अनुसार एक देश पर हुए हमले को दूसरा देश खुद पर हमला मानेगा और परतिकिर्या स्वरूप उबावी उस देश पर हमला करेगा फोर एक्जाम्पल में है कि एक्जाम्पल की रूप में बता रहा हूं इसका मतलब क्या हुआ इसका मतलब है आपने नाटो में भी पढ़ा होगा कि नाटो में भी यही है कि अगर नाटो के किसी एक सदस पर कोई दूसरा राष्ट हमला करता है तो नाटो के सभी सदस अपने उपर हमला मानकर उसके खिलाफ अटैक करेंगे माल लेते हैं यहाँ पर कहने का मतलब है कि उत्तर कोरिया और दशिन कोरिया के बीच वार की स्थित्व उत्पन होती है एक एक्जामपल के रुपे ठीक है तो क्या है कि चुकि दशिन कोरिया रस्या के साथ समझोता किये हुए है कि अगर दशिन कोरिया पर आक्रमन होगा तो भी अपने उपर आक्रमन मान कर दचिन कोरिया का साथ देगा और उसके खिलाफ हुआ हमला करेगा तो अगर उत्तर कोरिया और दचिन कोरिया के बीच आक्रमन होता है तो दचिन कोरिया और रूस मिलकर उत्तर की कोरिया के खिलाफ आक्रमन करेंगे तो यह हो गया इसका मतलब ठीक है, नाटो में भी यही सामुविक सुरच्छा का सिधान्त देखनों को मिलता है, तो कुल मिला कर यह सवाल महत्पुन है, UNSC में पाच नए अस्थाई सदस बने हैं, इनकी सदस्ता जो है, एक जनवरी दो हज़ार पतीस इसवी से परभावी होगी, पाच नए जो अस्था उत्पादन होगा, तो कुल खादन उत्पादन अगर देखा जाए, तो 3288 लाख मिट्रिक टन कुल खादन उत्पादन अनुमानित है, वहीं चावल उत्पादन अगर देखा जाए, तो 1360 लाख मिट्रिक टन चावल उत्पादन वहीं गेहुम उत्पादन अगर देखा जा तो 1130,00,00 मिट्रिक टन गेहुं उत्पादन अनुमानित है तो कुल खादान उत्पादन 3,288 मिट्रिक टन अनुमानित है ठीक है और चावल और गेहुं का भी हमने यहाँ पर डिसकस किया अगला है 2023 24 में FDI में गिराबट ठीक है देखिये 2023 बित्य बर्स में FDI में भारत में गिराबट दर्च की गई है अगर 2023 में FDI देखा जाए तो 2022 24.42 अरब डॉलर कुल FDI प्राप्त हुआ है भारत को ठीक है तो 23-24 में FDI जो कुल प्राप्त हुई है वह 44.42 अरब डॉलर प्राप्त हुई है वहीं अगर 22-23 में देखा जाए तो 22-23 में 46.23 अरब डॉलर FDI था तो आप यहां समझ सकते हैं कि 22-23 की तुलना में 23-24 में FDI में गिराप्त दर्ज की गई है अगर सरवाधिक FDI प्राप्त देश जहां से हमें भारत को सबसे ज़्यादा FDI प्राप्त हुए हैं तो सबसे ज़्यादा सिंगापूर से भारत के FDI मिला है उसके बाद मौरिसस से भारत के FDI प्राप्त हुआ है और उसके बाद अमरीका से भारत के FDI प्राप्त हुआ है तो क अगला है बीत वर्ष चौविस पचीस में SVI ने चार सो नई साखाएं खोलने की घोसना की है बीत वर्ष चौविस पचीस में SVI कुल चार सो नई साखा खोलने की घोसना की है UNG के 89 सत्र के अधहच कौन बने हैं तो UNGA United Nations General Assembly यानि के संजुक्त राष्ट महासभा के 89 सत्र की अधहस्ता कैमरून के पुरु प्रधान मंत्री फिलेमान यानि के द्वारा की जाएगी तो बहुत मत्तपुण है UNG के पुरु परदान मंत्री फिलेमान यानि के द्वारा की जाएगी हाली में चर्चमे रहा E.R.A.M का फूल फॉर्म क्या है एक्स्चेंज रेट आटोमेशन मॉडूल E.R.A.M का फुल फार्म है अगला है सहित अकादमी इवापुरसकार 2024 देखें सहित अकादमी इवापुरसकार 2024 कुल 23 भासाओं के लिए दिया गया हिंदी में गौरापांडे को सहित अकादमी इवापुरसकार दिया गया है के लिए तो असमरितियों के बीच घीरी है प्रिथिवी वहीं अंग्रेजी के लिए सहित अकादमी इवापुरसकार के बैसाली को दिया गया है ग्रोइंग अप लेस्बियन एंड डिसलेक्सिक्स इन इंडिया के लिए टो हिंदी और एंग्रेजी महत्त पुने हमने बता दिया ते इस भादिये भासाओं में सहित अकादमी इवापुरसकार परदान किया गया है अगला है टेंपल्टन पुरसकार 2024 पुमला गोबोडो माडिक की जेला को दिया गया टेमपलटन पुरसकार 2024 पोमला गोबोडो माडी किलेजा को दिया गया है RBI को risk manager of the year award 2024 से समानित किया गया है तो risk manager of the year award 2024 से किस बैंक को समानित किया गया तो RBI को भुज गुजरात का असमिरतिवन भुचम्प असमारक संघरहाले को युनेस्को का प्रिक्स वर्सल्स पुरसकार प्रदान किया जाएगा तो युनेस्को का प्रिक्स वर्सल्स पुरसकार की से प्रदान किया जाएगा तो आप क्या बताएंगे गुजरात का अस्मिरिती वन भुकंप असमारक संगरहाले जो की भूज में इस्थित है अब कुछ पूस्ता का अपलग याद रखेंगे हाल ही में रूस के ओलेग कुनों को अंत्रीच में 1000 दिन रहने वाले पहले अंत्रीच यात्री बने बहुत मत पुने ठीक है अंत्रीच में 1000 दिनों तक रहने वाले अंत्रीच यात्री कौन बने तो रूस के ओलोग कुनों नेंको ठीक है आईकोस 24 हाल ही में चर्चा में रहा आईकोस 24 क्या है तो आईकोस 24 इस पात पर एक अंतराष्टिय सम्मेलन है ठीक है जिसका आयोधन कहा पर किया गया राची में किया गया है राची इस्थित कमपनी मैकॉन लिमिटेड के द्वारा सेल के साथ मिलकर आईकोस 24 का आयोधन रस्या में किया गया आप लग्याद रखेंगे हाली में आईकोस 24 का आयोजन कहां पर किया गया तो आप क्या बताएंगे रांची में किया गया है नॉमा T20 वर्ल्ड कप 2024 बहुत मत पुन है T20 वर्ल्ड कप आप सभी जानते हैं हाली में भारत T20 वर्ल्ड कप को जीता है और भारत ने दूसरी बार T20 वर्ल्ड कप जीता और दो बार T20 वर्ल्ड कप जीतने वाला तीसरा देश बना है ठीक है तो विजेता कौन है T20 वर्ल्ड कप यहां नॉमा T20 मैच था वर्ल्ड कप था जिसका विजेता भारत है और विजेता दचिन अफरीका 2007 के बाद दूसरी बार T20 वर्ल्ड कप जीत ठीक है ऐसा करने वाला दो बार जितने वाला तीसरा देश बना है, इसके पूर्मे बेस्ट इंडिज और Запूलार फिलिया है, ट्रूर्णमेंट का आयोजन अमेरिका वाब बेस्ट इंडिज में किया गया, इस टूर्णमेंट के तहट पलेअर अफ दा टूर्णमेंट बुम्रा को चुना गया वही प्लेयर आफ दा फाइनल मैच विराट कोहली को चुना गया ठीक है सरवाधी करन रहमान उल्लाह गुरबाज अफगानिस्तान के हैं उन्होंने बनाया और सबसे ज़्यादा भिकेट अर्शदीप सिंग वा फदल हक फारुकी ने लिया है ठीक है तो इस परकार से यह नॉमा T20 वर्ल्लकप मैच से संबन्दी था तो इस परकार से ओभर ओल अगस्त महिने की परत्युकता दर्पन की जो महत्तपून हाइलाइट पॉइंट्स थी जो की सतर्वी बिपेसिप प्रिलिम से सहीत अन्ड परत्युकता परिछाओं में पूछा ज में जाए परत्युकता दर्पन सोट नोट से कलग प्लेलिस्ट बना हुआ है उसी में परत्य एक महिने की परत्युकता दर्पन का नूट्स आपको वहाँ पर मिल जाएंगे और इसका पीडियेप के लिए जैसा कि हमने बताया अगर इसका पीडियेप आप लोग पर्चिस क करने के पस्चात आपको वहाँ पर मैसेज जो भी नोट से आपको वहाँ पर प्रोवाइट करा दिया जागा तो बस आज के वीडियो में तरहीं अगर हमारे यूट्यूब चैनल पर नए है तो आपको सब्सक्राइब जरूर कर लें और हमारे टेलिग्राम ग्रूप एज़ कर लें क्योंकि वहाँ पर वीपेसी के प्री और मिंस से समंदित मेटेरियल्स और फ्री गाइडेंस सभी को प्रोवाइट किये जाते हैं थैंक्यू सो मजच बहुत बहुत धन्यवाद